जिसका इंतजार था आखिरकार वो घड़ी अब आ चुकी है और सरकार ने जमीन सर्वे का शेड्यूल जारी कर दिया है। आप लोग जानना चाहते थे कि आखिर ये प्रक्रिया की डेट क्या है, कब क्या होने वाला है, किस तारीख को क्या होने वाला है, किस जिला में कब क्या होने वाला है, और तमाम जानकारी लेकर हम आपको पास आए हैं और आपको बताने जा रहे कि आखिर Bihar सरकार ने जमीन सर्वे से जुड़े शेड्यूल जारी कर दिए हैं, तारीख की घोषणा कर दी है कि कब क्या होने वाला है। इसके साथ ही साथ आज हम आपके मन में बैठा सारा डर खत्म करने वाले हैं, सारा ऐसा आसान रास्ता बताने वाले हैं जिससे आपकी जमीन पर अगर किसी ने कब्जा किया हुआ है तो वो जमीन कैसे आपकी हो सकती है, और अगर आपने किसी का जमीन कब्जा कर लिया है और आप उस जमीन पर उपज कर रहे हैं तो आखिर आपके साथ क्या होने वाला है, वो तमाम जानकारी इस तीन से पाँच मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों से नम्रतापूर्वक निवेदन है कि यह काफी महत्वपूर्ण रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट को कृपया अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, Bihar सरकार ने, Nitish Kumar ने आखिरकार शेड्यूल जारी कर दिया है कि किस तारीख को जमीन सर्वे का कौन सा काम होने जा रहा है। और आप सभी लोग बार-बार कमेंट बॉक्स में ये सवाल कर रहे थे और आपके सवालों का जवाब अब आ गया है, तो धैर्य से दिल थाम कर बैठिए और हम तमाम जानकारी आपको देने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले दो चार कमेंट का हम जवाब देने जा रहे हैं। जैसे कि उमेश कुमार यादव जी पूछते हैं कि मैं किसी दूसरे का जमीन 40 साल से उपजा रहा हूं, लेकिन पेपर कोई नहीं है, क्या करना पड़ेगा? तो उमेश कुमार यादव जी, आपसे नम्रतापूर्वक निवेदन है कि आप जिस जमीन पर कब्जा किए हुए हैं और वो जमीन आपके दादा परदादा यानी कि आपके पूर्वजों के नाम पर नहीं है, वो किसी दूसरे के नाम पर है और किसी दूसरे की जमीन अगर आपने कब्जा किया हुआ है तो जल्द से जल्द उस जमीन का कब्जा आप छोड़ दीजिए, वरना आपको जेल भी जाना पड़ सकता है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल लगातार इस प्रकार के सवाल आ रहे थे। आपको बताते चले कि आपकी जमीन पर भी अगर किसी ने कब्जा किया हुआ है तो उस व्यक्ति को जेल जाना पड़ेगा।
आखिर जेल कैसे जाना पड़ेगा वो हम आगे बताने वाले हैं, लेकिन आपको बताते चले कि दरअसल कहा जा रहा है, अयोध्या दुबे अकेला कह रहे हैं कि survey में किसी तरह का धांधली तो नहीं होगा जो परिवार में कमजोर होगा। तो आपको बताते चले कि survey में अगर धांधली भी अगर हो जाती है, क्योंकि भ्रष्टाचार तो आप सभी जानते हैं, सरकार तो कह रही है कि धांधली नहीं होगी, लेकिन अगर किसी कारण से अगर धांधली हो जाती है तो उसके लिए तीन बार आपको मौका दिया जाएगा और online डेटा चढ़ेगा, आप online चेक करते रहिए और जैसे ही आपको धांधली नजर आए वैसे ही आप अपनी शिकायत जरूर दर्ज करवाएं। वहीं आपको बताते चले कि एक राजेश, क्या नाम है इनका, राजेश यादव जी पूछ रहे हैं कि जिस जमीन पर सिविल कोर्ट में केस चल रहा है उस जमीन का survey क्या होगा। उस जमीन का भी survey होगा। जिस जमीन पर कोर्ट केस चल रहा है उस जमीन का भी survey होगा और आगे इसके बारे में आपको विस्तृत जानकारी मिलेगी। वहीं मनोज कुमार का कहना है पहले जिनका कागज के अनुसार जमीन कम है उनको सही कराए, नहीं तो मरता क्या नहीं करता। यानी कि कागज के अनुसार अगर आपके पास जमीन कम है, कागज में मान लीजिए कि दे एक कट्ठा है, लेकिन जमीन जो है आप एक कट्ठा से कम जोत रहे हैं तो आपको एक कट्ठा जमीन मापी के अनुसार दिया जाएगा। वहीं मनोज कुमार ही पूछ रहे हैं कि जिसके जमीन में दूसरा कोई जबरदस्ती बढ़कर जोत रहा है और नापी में नहीं छोड़ रहा है उसका जमीन कम हो जाएगा, विवाद बढ़ेगा कि घटेगा। तो आपको बताते चले कि अगर आपका जमीन बढ़ा करके अगर कोई जोत रहा है तो उसे आगे जेल तक जाना पड़ सकता है और तमाम बातें हम आगे बताने वाले हैं। और आपको बताते चले कि इस प्रकार के लगातार सवाल आ रहे थे कि किसी का जमीन किसी ने कब्जा कर रखा है, किसी का जमीन कोई बढ़ा करके जोत रहा है, किसी किसी के साथ तो ऐसा भी है जैसे कि पहला सवाल उमेश कुमार यादव जी का था कि 40 साल से उन्होंने बाहुबल के दम पर किसी का जमीन कब्जा किया हुआ है और लगातार उसको आप जोत रहे हैं, उपज खा रहे हैं। वैसी स्थिति में क्या होने वाला है आपको बताते चले कि सरकार ने साफ साफ शब्दों में कह दिया है कि कोई भी जमीन, कोई भी जमीन जो है उसकी मापी होगी। और दूसरी बात कि मान लीजिए कि आपके नाम पर जमीन नहीं है, आपके दादा परदादा के नाम पर थी, आपको पता नहीं चल पाया कि हमारी जमीन, जैसे मान लीजिए कि अगर हमारे परदादा ने कोई जमीन खरीदी हो और उसी समय परदादा के किसी पड़ोसी ने जमीन पर कब्जा कर लिया हो और परदादा की मृत्यु हो गई, दादा की भी मृत्यु हो गई, पिता की भी मृत्यु हो गई और आपको पता ही नहीं चल पाया कि 50 साल पहले किसी ने हमारी जमीन पर कब्जा कर लिया था और आपको ये पता ही नहीं है कि वो जमीन भी हमारी ही थी। अब उस स्थिति में क्या होगा, उस स्थिति के बारे में सोच लीजिए कि हर जमीन का अब ऐसा डेटा निकलने वाला है।
कि आपके पास अगर आप कोई भी जमीन जोत रहे हैं तो आपको ये साबित करना पड़ेगा कि आखिरकार ये जमीन आपके पास कैसे आई। आपके पास ये पूर्वजों की संपत्ति है, खतियानी जमीन है, या फिर आपको भाई भाई में जो बंटवारा होता है उस बंटवारे से हासिल हुई, या फिर सरकार ने आपको जमीन दी, या फिर वो गैर मजरूआ आम है या खास जमीन है, या फिर आपने रजिस्ट्री कराई है। और जब इन सारे चीज़ों में से कुछ नहीं अगर कागज आप पेश कर पाते हैं तो आपको ज़मीन को छोड़ना पड़ेगा और ज़मीन पर से कब्जा सिर्फ नहीं छोड़ा जाएगा बल्कि आपको जेल भी भेजा जाएगा। इसको शुद्ध हिंदी में आप यही समझ लीजिए कि अगर पांच पुश्त पहले भी अगर किसी ने हमारी ज़मीन पर कब्जा कर लिया है, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनको पता ही नहीं रहता है कि फलनमा ज़मीन हमारा था, क्योंकि कागज़ जो है पहले के लोग कहाँ रखते थे वो आप सभी जानते हैं। तो उस स्थिति में जो है आपके पूर्वजों की संपत्ति पर अगर किसी ने कब्जा किया हुआ है तो वो ज़मीन भी अब आपकी होने वाली है। और आगे हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर सरकार ने जमीन सर्वे से जुड़ा जो शेड्यूल जारी किया है उसके अनुसार क्या होने वाला है, क्योंकि ये आप सभी लोगों का सवाल था। और आपको बताते चले कि लगातार सवाल पूछे जा रहे थे, कमेंट्स बॉक्स में सवाल पूछे जा रहे थे कि आखिर जमीन सर्वे के शेड्यूल क्या है, ये कब से क्या काम होने जा रहा है। तो आपको बताते चले कि सर्वेक्षण का सारा कार्यक्रम यानी कि शेड्यूल Bihar सरकार के भूमि एवं राजस्व विभाग ने जारी कर दिया है। और बताया जा रहा कि सर्वेक्षण पूर्व कार्य 16 अगस्त से लेकर 9 सितंबर तक होने जा रहा है। त्रिसीमा एवं ग्राम सीमा का निर्धारण khesara बार सत्यापन 1 से लेकर 31 अक्टूबर तक होगा। खाना पूर्ति रैयतों स्वामित्व संबंधी कागजात का संकलन 1 नवंबर से 15 नवंबर तक होगा। रैयत के बीच खाना पूरी पर्चा का वितरण एवं दावा आपत्ति 16 से लेकर 25 जनवरी, ये 25 जनवरी 2025 के बारे में हम बता रहे हैं। वहीं आपत्ति का निपटारा 16 फरवरी 2025 से लेकर 15 मार्च 2025 तक किया जाएगा। प्रथम विश्रांति 16 मार्च से लेकर 22 मार्च तक किया जाएगा। प्रारूप अधिकार का प्रारूप प्रकाशन 22 मार्च से लेकर 23 अप्रैल 2025 तक किया जाएगा। आपत्ति का निपटारा यानी कि अगर कोई भी आपत्ति है, आपको लगता है कि आपकी जमीन है लेकिन सर्वे के बाद किसी और के नाम पर चढ़ गया है, या फिर आपके आपके खाता के अनुसार, khesara के अनुसार, कागज के अनुसार आपकी जमीन पाँच कट्ठा है लेकिन मापी में कम आ रहा है और किसी ने कब्जा कर रखा है, उस स्थिति में आप आपत्ति दर्ज कराएंगे और आपकी आपत्ति का निपटारा 24 अप्रैल 2025 से लेकर 22 जून 2025 तक किया जाएगा। वहीं द्वितीय विश्रांति बंदोबस्ती लगान।
9 जुलाई से लेकर 24 जुलाई 2025 तक किया जाएगा। वहीं अंतिम अधिकार अभिलेख का प्रकाशन 25 जुलाई से लेकर के 24 अगस्त 2025 तक किया जाएगा। अधिकार अभिलेख क्या होता है? ये दरअसल khatiyan होता है। वहीं आपको बताते चले कि अब सरकार ने शेड्यूल जारी कर दिया है और इस शेड्यूल के तहत ही सारा काम होने वाला है। वहीं आपको एक जानकारी देते चले कि survey के समय आपको उपस्थित रहना अनिवार्य है और survey के बाद अगर किसी प्रकार का आपको पता, आप, आप ये जानना चाहते होंगे कि आखिर पता कैसे चलेगा कि आखिर हमने जो survey कराया और online क्या चढ़ा है, हमारा survey जो है उसमें किसी प्रकार की कोई धांधली तो नहीं हुई है। इसके लिए online तीन महीने के बाद, यानी जिस समय आपका survey होगा जमीन का, उसके तीन महीना के अंदर में online सारा कुछ डेटा चढ़ा दिया जाएगा। और online जब डेटा जब चढ़ाया जाएगा और किसी प्रकार का कोई धांधली होता है, गलती अगर होता है, तो इसके खिलाफ आप तीन बार अपील कर सकते हैं। अब आप जानना चाहते होंगे या बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आखिर सरकार जो है ये survey क्यों करा रही है और survey कराने से और ज़्यादा विवाद बढ़ेगा। तो अब आपको हम शुद्ध हिंदी में समझाने जा रहे हैं कि Bihar में ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में पचपन प्रतिशत हत्या जो होती है वो जमीन विवाद में होती है। पचपन प्रतिशत आंकड़े के अनुसार हत्या जमीन विवाद में होती है और जमीन विवाद को कम करने के लिए इससे लोगों का फायदा है। फायदा क्या है वो जरा सुनिए, हम पहले भी आपको समझा चुके हैं कि आपके तीन पुश्त पहले, आपके तीन पुश्त पहले किसी ने आपकी जमीन को कब्जा कर रखा था। आपके दादाजी, आपके पिताजी, आपके परदादाजी इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं, यानी कि आपको पता तक नहीं है कि हमारा जमीन पचास साल पहले कोई कब्जा कर लिया था। अब उस व्यक्ति को कब्जा छोड़ना पड़ेगा। अगर आपकी जमीन पर किसी ने भी कब्जा किया हुआ है उसको कब्जा छोड़ना पड़ेगा, जेल भी जाना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास जमीन, कोई भी जमीन आपके पास है तो वो जमीन आपके पास कैसे आई, इस बात को साबित करना पड़ेगा। मान लीजिए कि आपके पास पांच पुश्त पहले जमीन थी तो वो जमीन आपकी होगी। अगर उस जमीन पर किसी ने कब्जा भी कर रखा होगा तो वो कब्जा उसको छोड़ना पड़ेगा। इसीलिए यह जमीन survey कराया जा रहा है, क्योंकि हर प्रकार की जानकारी आपको देनी पड़ेगी कि आपके पास कोई भी सामान, अगर आपके पॉकेट में मान लीजिए दस रुपया है तो आपको ये साबित करना होगा कि यह दस रुपया आया कहाँ से। और अगर आप साबित अगर नहीं कर पाते हैं, अगर आपकी होगी तो आप किसी न किसी तरीके से साबित कर देंगे, क्योंकि आपको बताते चले कि आज से लगभग आप कह लीजिए तो एक सौ चौंतीस साल पहले 1890 में Bihar में जमीन का survey हुआ था। अब उस समय का khatiyan और पुरनका जो रिकॉर्ड जो चला रहा है, यानी कि 134 साल पहले तो आपके पूर्वजों के नाम पर जमीन होगी। आप इस बात को समझिए कि अभी ना कोई कब्जा कर लिया होगा, लेकिन 134 साल पहले तो आपके पूर्वजों के नाम पर होगी। तो आप उसके माध्यम से वंशावली पेश करके, अगर आपके पास कोई कागजात अगर नहीं है और रिकॉर्ड में आपके पूर्वज का नाम है, तो आप वंशावली, वंशावली के माध्यम से आप अपनी पुरानी जमीन जिसको किसी ने कब्जा कर रखा है उसको वो आपके हाथ में आ सकती है। और जिन लोगों ने, उमेश कुमार यादव जी आपको हम फिर से कह दे रहे हैं कि अगर आपने या किसी ने भी अगर किसी की भी जमीन पर कब्जा कर रखा है तो उसको जल्द से जल्द छोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें सरकार ने अब कड़ा प्रावधान बना दिया है और लैंड से जुड़ा एक कानून भी आने जा रहा है जिसके तहत अगर आप किसी की भी जमीन पर कब्जा करते हैं बाहुबल के दम पर, तब आपको जेल भी जाना पड़ सकता है, जुर्माना भी लगाया जा सकता है। इसीलिए भगवान ने आपको जितनी संपत्ति दी है, आपने और आपके पूर्वजों ने जितनी संपत्ति अर्जित की है उसी का ख्याल रखिए, उसी को जोतिए। और कहा भी गया है कि दूसरा के धन पर और दूसरे की पत्नी पर, दूसरे के धन पर और दूसरे की पत्नी पर कभी भी बुरी नज़र नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ऊपर वाला भी सब देखता है। और आप अगर किसी के साथ अगर गलत करेंगे तो आपके साथ भी किसी न किसी प्रकार से गलत जरूर हो जाएगा। इसलिए भगवान ने आपको जितना दिया है उसी में संतुष्ट रहना सीखिए। और इस मामले में जैसे ही कुछ नया update आएगा हम आप लोगों तक जरूर पहुंचाएंगे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछ सकते हैं, आपके सवालों का जवाब अगले रिपोर्ट में जरूर दिया जाएगा। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।